नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे सेकंड ग्रेड काउंसलिंग के बारे में। तो सेकंड ग्रेड 2016 के मंडल चॉइस दोस्तों छः तारीख तक भरी जा चुकी है और आज से दोस्तों इसके मंडल आवंटन होने के पूरे पूरे चांसेस है। अभी चार दिन है और चार दिनों में जो भी सब्जेक्ट है उन सभी सब्जेक्टों के मंडल आवंटन हो सकते हैं। ग्यारह तारीख तक सेकंड ग्रेड 2018 की मंडल चॉइस मांगी जा रही है और ग्यारह तारीख के बाद में उनके मंडल आवंटन किए जाएँगे। और सेकंड ग्रेड 2016 की बात करें तो सेम मंडल मिलने पर उनकी काउंसलिंग होगी या फिर नहीं होगी तो इसके संबंध में दोस्तों कुछ साथी बीकानेर निदेशालय गए थे, वहाँ पर उन्होंने दोस्तों पूछा है कि सेम मंडल मिलने पर काउंसलिंग होगी या फिर नहीं होगी तो उन्होंने बताया है कि सेम मंडल मिलने पर काउंसलिंग नहीं करवाई जाएगी और साथ ही साथ अठारह पाँच का नियम भी सेकंड ग्रेड 2016 भर्ती में लागू नहीं होगा। अठारह पाँच के नियम को सेकंड ग्रेड 2018 वाली भर्ती में ही लागू किया जाएगा। तो वहाँ पर दोस्तों अभ्यर्थियों ने कहा कि सेम मंडल मिलने पर काउंसलिंग सभी की होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर कई सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं जो सेम मंडल मिलने के बावजूद भी 200 से 300 किलोमीटर दूर पोस्टिंग है। तो उसके संबंध में उन्होंने कहा है कि सचिवालय यदि कहता है तो ही हम सभी की काउंसलिंग करवा सकते हैं। और उन्होंने कहा कि इसके लिए आपको दबाव बनाना होगा शिक्षा मंत्री के माध्यम से और मुख्यमंत्री के माध्यम से, तभी आपकी संपूर्ण काउंसलिंग हो सकती है, अन्यथा संपूर्ण काउंसलिंग नहीं होगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, जिलाध्यक्ष श्रेष्ठा प्रतापगढ़ ने यहाँ पर उन्होंने यहाँ पर मांग की है कि सभी को काउंसलिंग में शामिल किया जाए और सभी स्कूलों के रिक्त पदों को खोला जाए। तो रेस्टा यहाँ पर पूरा प्रयास कर रहा है कि सभी की काउंसलिंग करवाई जाए, रेस्टा के पदाधिकारियों को साथ दे और ज़्यादा से ज़्यादा इस मामले को ध्यान में लाया जाए ताकि सभी की काउंसलिंग हो सके। और यहाँ पर आप देख सकते हैं वरिष्ठ अध्यापक भर्ती 2016 की काउंसलिंग में शामिल करने की मांग बांसवाड़ा से कलेक्टर को ज्ञापन दिया गया है। तो यदि इस मामले को ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेंड में लाया जाएगा, ट्विटर पर यदि टॉप ट्रेंडिंग में हमारा मामला आता है तो हो सकता है कि सभी की काउंसलिंग हो जाए, अन्यथा बहुत कम चांस है कि सभी की काउंसलिंग होगी। तो इसके लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट करने होंगे, विधायकों के माध्यम से यहाँ पर दोस्तों बात को आगे पहुँचानी होगी। इसके यदि बात पहुँचाई जाए उन तक तो हो सकता है कि हमारी काउंसलिंग हो जाए, अन्यथा दोस्तों जिनका मंडल चेंज होगा उन्हीं की काउंसलिंग करवाई जाएगी। धन्यवाद दोस्तों।